और बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Prabhat Jha इस वक्त Zee MPCG के मंच पर मौजूद हैं।
स्वयं ये कहते हैं कि नहीं, इस बार मैं नहीं, आप लड़ेंगे। और इसलिए भारतीय राजनीति का यह स्वभाव है, प्रकृति है, और इस प्रकृति को देखते हुए ही हम राजनीति करते हैं। बहुत सारी संभावनाएं भी रहती हैं, बहुत सारी असंभावनाएं भी रहती हैं, लेकिन इन सब द्वंद्वों को पार करते हुए हम किसी का वध तो नहीं करेंगे, लेकिन राजनीतिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी को आगे लाने की पूरी कोशिश करेंगे।
आपकी पार्टी ने एक आंकड़ा दिया है, अब की बार 200 पार। विरोधी कह रहे हैं कि आप जो है वो अब आ, दिन में भी सपने देखने लगे हैं, क्योंकि 15 साल का राज है, 15 साल की एंटी इनकम्बेंसी है और आपके अपने जो लोग हैं वो आपका साथ छोड़ रहे हैं। मुख्यमंत्री के साले कह रहे हैं कि अब की बार शिवराज नहीं कमलनाथ चाहिए, तो कैसे 200 पार होगा?
मैं यहां दिलीप जी आपको एक बात, मुझे आपने अच्छा अवसर दिया बोलने का। जब भारतीय राजनीति में लोग अपने रिश्तेदारों के लिए सब कुछ कर रहे हैं, ऐसे में शिवराज सिंह चौहान ने एक इतिहास रचा है, और वो इतिहास यह है कि तुम मेरे साले हो या बहनोई हो, पार्टी का कार्यकर्ता मेरे लिए बड़ा है। और उसने पार्टी के कार्यकर्ता डॉक्टर योगेंद्र निर्मल को टिकट दिया और अपने रिश्तेदार को कहा तेरे को भैया जो करना हो कर, मेरे लिए मेरा कार्यकर्ता बड़ा। क्या ये शाबाशी का काम नहीं है? क्या शिवराज जी ने ये अच्छा काम नहीं किया? ऐसे माहौल में मैं उनकी प्रशंसा करता हूं कि रिश्तेदार को गौण किया, छोटा किया और अपने पार्टी के कार्यकर्ता को टिकट दिया जो वहां का विधायक था डॉक्टर योगेंद्र निर्मल।
लेकिन रिश्तेदार ये भी पूछते हैं कि रिश्तेदार होना अपराध है क्या? आपका बेटा राजनीति में आना चाहता है वो अपराध है, या कैलाश विजयवर्गीय अपने बेटे को टिकट दिलाना चाहें तो भी आरोप लगता है कि उनके बेटे को तो टिकट मिल गई और ताई का बेटा रह गया।
देखिए, फिर मैं कह रहा हूं, नैसर्गिक विकास किसी का कोई रोक नहीं सकता दिलीप जी, न रोकना चाहिए। नैसर्गिक विकास से आए ना, अगर कैलाश जी के बेटे को मिला तो कैलाश जी ने स्वयं सीट छोड़ी है कि मैं नहीं लड़ूंगा। सवाल संजय का नहीं है, संजय ने ऐसा क्यों किया ये संजय से पूछ सकते हैं आप। मैं किसी रिश्तेदार के विरोध में नहीं हूं। अगर वो प्राकृतिक तौर पर आता है, आगे बढ़ता है तो उसको स्वीकार करना चाहिए। पार्टी देखती है, पार्टी विचार करेगी, लेकिन मैं हूं इसलिए वो भी रहेगा, ये स्वभाव राजनीति का चलन बेकार है और इस चलन को आम कार्यकर्ता पसंद नहीं करता है। लेकिन मेरे यहां मेरी पार्टी ने 3-4 टिकट दिए हैं, मैं स्पष्ट कर दूं आपको। जैसे रामपुर बघेलान से हर सिंह जी बीमार है पिछले 3 साल से और उनका बेटा नगर पालिका का अध्यक्ष है, बाबूलाल जी गौड़ हैं, प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, लेकिन उनकी बहू यहाँ मेयर भी थी, पार्टी की प्रदेश मंत्री हैं। पार्टी में स्वीकारता अगर रहती है और जनता पर जमीन पर आपकी लकीरें खिंची हुई है तो उसे लड़ाने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं उस चीज का आप भी विरोधी होंगे, मैं भी, कि किसी का बेटा है, मेरा बेटा है तो चाहे जो करके आ जाएगा, नहीं। मेहनत करो, विचारधारा से ग्राही करो, समाज में स्वीकारता बढ़े आपकी, निश्चित तौर पर पार्टी विचार करेगी।
आपने बाबूलाल गौर जी की बहू को टिकट दे दिया, नहीं दोनों निर्दलीय लड़ने की तैयारी में थे। और अगर सरताज सिंह सरताज सिंह मांग रहे हैं तो टिकट नहीं दे रहे हैं आप। अब आपके विधानसभा अध्यक्ष को हराने में लग गए वो।
देखिए, फिर मैं कह रहा हूं आपसे, मीडिया में क्या आया मैं नहीं जानता, बाबूलाल जी गौड़ ने यह बयान कहीं नहीं दिया कि मैं निर्दलीय लड़ूंगा, वो फुटेज भी आप नहीं दिखा पाएंगे।
तो नामांकन फॉर्म तक खरीद लाए थे वो तो।
नहीं, नामांकन फॉर्म करना तो वो तो काम ही आ गया ना उनको कि नामांकन फॉर्म। देखिए, आंतरिक लोकतंत्र है ये, सोनिया जी की और राहुल जी की पार्टी नहीं है, ये मां बेटे की पार्टी नहीं है, आंतरिक लोकतंत्र है। मेरी पार्टी में सबको सब बात कहने का अधिकार है, लेकिन मर्यादा में। और इसलिए हमारे यहां आज भी आम कार्यकर्ता ही चुनाव लड़ता है, आम कार्यकर्ता ही चुनाव लड़वाता है। मैंने फिर कहा आपसे, नामांकन लेना, अभी बहुत लोगों से मेरी रास्ते में बात हुई है, आपके यहां कार्यक्रम देर हुआ तो मैंने तीन चार कार्यकर्ताओं से सब नाम वापस लेने को तैयार हैं। आग्रह है, क्योंकि देखिए ये तात्कालिक क्रोध होता है। मेरी अपेक्षा थी कि मुझे टिकट मिलेगा, नहीं मिला, लो फॉर्म भर देता हूं, लेकिन निहोरे करेंगे, पार्टी से बढ़कर कोई नहीं है। आप सब लोगों ने स्लोगन सुना होगा कि party is bigger than man, व्यक्ति से बड़ा पा-, बड़ी पार्टी होती है और पार्टी ही सर्वोपरि है, यह हम सबको मानना ही पड़ेगा।
लेकिन प्रभात जी, आपकी पार्टी कहती थी पार्टी विद अ डिफरेंस, चाल, चरित्र और चेहरा। आप भी कमल संदेश के संपादक <laughs> के तौर पर काफी लिखते रहे हैं, उसमें आप अपने कार्यकर्ताओं को समझाते रहे, बताते रहे, लेकिन कहीं लगता नहीं कि चाल, चरित्र और चेहरा बदल रहा है, पार्टी में वही कुरीतियां आ गई हैं, वही बीमारियां आ गई हैं जिस बीमारी से आप बचना चाहते थे, जिसके खिलाफ लड़कर आपकी पार्टी खड़ी हुई थी। भ्रष्टाचार के आरोप आपकी पार्टी और नेताओं पर लगते हैं, सरकार पर लगते हैं। जातिवाद की जो राजनीति है वो आप उसके खिलाफ बात करते हैं, आप एकात्म मानववाद की बात करते हैं, लेकिन हो क्या रहा है कि जब आप टिकट बांटते हैं तो जातिगत समीकरण जरूर ध्यान रखते हैं, ऐसा क्यों?
देखिए, चुनाव में नंबर ऑफ गेम होता है। मैं इससे सहमत नहीं हूं कि हमारे किसी नेता पर भ्रष्टाचार, आपके दिल्ली में रहते हैं, एक केंद्रीय नेता पर बता दीजिए कोई आरोप लगा हो, क्या यह भारतीय राजनीति की सुचिता की सफलता नहीं है? एक नेता बता दीजिए। कांग्रेस ने कटघरे में खड़ा किया, झूठ बोलने के लिए कोई दिक्कत नहीं, जितना झूठ बोले बोले।
राहुल गांधी तो आपके प्रधानमंत्री पर आरोप लगा रहे हैं सीधे,
अब मैं फिर कह रहा हूं, इसके पहले मैंने कहा झूठ बोलने में क्या लगता है, पैसा थोड़ी लगता है। जैसे आज कांग्रेस ने घोषणा पत्र जारी कर दी, कहा कि स्कूटी नहीं वो है मेरे पास भी, मैं लेके आया हूं, अभी स्कूटी देंगे।
वचन पत्र।
भैया छिंदवाड़ा में किसी चार बहने को स्कूटी बांटी क्या आपने इसने सैंतीस साल में? ज्योतिरादित्य जी आप केंद्रीय मंत्री रहे, आप भी केंद्रीय मंत्री रहे, एक साइकिल किसी को दी क्या आज तक खरीद के? झूठ बोलने में। और इनको इनके घोषणा पत्र ने ही ये जाहिर कर दिया है कि इनकी सरकार नहीं आ रही है, इन्होंने स्वीकार कर लिया है। ये वचन पत्र नहीं है, ये वचन भंग है। वाणी में कुछ भी बोल दीजिए, बोलने में क्या लगता है, कौन पैसा लग रहा है इनको, कौन देना पड़ रहा है इनको, मालूम है देना तो है नहीं, आना है नहीं सरकार में।
नहीं, लेकिन अगर वो वायदा कर रहे हैं, वचन दे रहे हैं कि सभी किसानों का दो लाख का कर्जा माफ कर देंगे, बिजली का बिल किसानों का हाफ कर देंगे, फिर दूध पर पांच रुपए प्रति लीटर बोनस मिल जाएगा, डीजल और पेट्रोल जिस पर आप टैक्स पर टैक्स, टैक्स पर टैक्स लगाते हैं, सबसे ज्यादा टैक्स मध्य प्रदेश की सरकार लगाती है, वो अगर कम कर देंगे। आप गौ सेवा की बात करते हैं, गौ संरक्षण की बात करते हैं, वो कह रहे हैं हर ग्राम पंचायत में गौशाला खोल देंगे। और इसके अलावा वो कह रहे हैं कि हम मेड इन मध्य प्रदेश की बात करेंगे, रोजगार और निवेश प्रोत्साहन के अंतर्गत दस हजार रुपए वेतन अनुदान, यानी रोजगार देने वाली कंपनियों को, लोगों को अनुदान मिलेगा कि दस हजार तक का अनुदान हम देंगे। आपने तो कहा था कि करोड़ों रोजगार देंगे और हम स्वरोजगार पैदा करेंगे, लेकिन आपके नेता बयान देने लगे कि आप पान की दुकान खोलो, आप पकौड़े की दुकान खोल लो, आप साइकिल चला लो, आप रिक्शा चला लो, ये सब बयान आने लगे। तो आखिर इस वचन पत्र से आपको क्या ऐतराज है? आप वचन भंग क्यों कह रहे हैं?
हमें कोई ऐतराज नहीं है, क्योंकि झूठ बोलने का टेंडर कांग्रेस के नाम ही खुला हुआ है। हमने बिना घोषणा पत्र में लिखे जितनी घोषणा पत्र में बातें थी 2013 में, उसमें से 98% हमारा काम पूरा हुआ। अगर मुझे बता देते तो मैं लेके आता यहाँ पर, एक एक बात बताता आप। है क्या हमने घोषणा पत्र में लिखा था कि किसान के कर्जा मा-, कर्जा माफ के नाम पर पंजाब में क्या मजाक किया? तैंतीस हजार करोड़ रुपए मध्य प्रदेश में किसानों में को दिया गया, मध्य प्रदेश की सरकार ने दिया है। और नारे लग रहे हैं गांव-गांव में, क्या नारे लग रहे हैं? शिवराज की निशानी, खाते में पैसा और खेत में पानी। ये भूल कहां से जा रही है? अब ये रोजगार ब-, कह रहे हैं बार बार बात, क्या रोजगार देंगे ये? क्या दस साल इनकी सरकार नहीं थी? क्या किया उसमें? आईना किसको दिखा रहे हैं? अपना मुंह तो देख लीजिए। पचास साल कांग्रेस रही है, अगर देश की दुर्दशा के लिए कोई जिम्मेदार है तो एकमात्र कांग्रेस है। और मैंने खुली चुनौती देता हूं, बैठे घोषणा पत्र लेकर कमलनाथ जी, और इसी मंच पर बुलाइए आप उनको, मैं उनके साथ बैठता हूं, जवाब दें, बताएं कि उनके घोषणा पत्र में क्या, मैंने क्या, हमारे 2003, 8 और 13 में क्या था। सारी हमने पहले, पहले हम किसान के नेता हैं कि हमने कहा कि एक लाख लीजिए, नब्बे हजार दीजिए, दो सौ रुपए बोनस हमने पिछले गेहूं का दिया है, जितने लोगों ने गेहूं पैदा की थी, कौन दे रहा है ये? जीरो परसेंट ब्याज पर किसने कर्ज दिया है? सवाल झूठ बोलने का टेंडर खुला तो झूठ बोलते रहिए। और ये ऐसे वचन पत्र जनता की समझ में आता है जिसका नेता विश्वसनीय हो, उसका घोषणा पत्र विश्वसनीय नहीं हो सकता। शिवराज सिंह चौहान किसान का विश्वसनीय नेता है, यहाँ का किसान का बेटा है, और इसीलिए जब कोई वो बात कहता है तो लोग उसको मानते हैं। अच्छा, आप और यहाँ सवाल क्यों कर रहे हैं? अगर रोज जाते तो ये सवाल होता क्या? ये नहीं जा रहे इसलिए रोज सवाल करते हैं लोग।
नहीं, राहुल गांधी कह रहे हैं कि आप कौन होते हैं सर्टिफिकेट देने वाले हिंदुत्व का?
अरे मैं भी जनेऊ पहनता हूं, देखिए मैं कहां पहनता हूं, मैं सब चीजें पहनता हूं, करधनी भी पहनता हूं। अभी मैं दिखाता नहीं ऊपर से, एक जगह बिहार में बोर्ड लगा, इनका मालूम है आपको, जनेऊधारी राहुल गांधी। भैया पंडित होने का प्रमाण किसने दिया आज तक? हमसे किसी ने नहीं पूछा कि आप ब्राह्मण हो आज, ना हमारा कभी किसी को जनेऊ दिखानी पड़ी। मैं बाजूबंद पहनता हूं, ये गणेश अनंत चतुर्दशी को पहना जाता है, मैं करधनी पहनता हूं। क्यों पहना जाता है मालूम आपको? बाएं तरफ जनेऊ शास्त्र युक्त है, सावित्री मंत्र के साथ उसका स्वरूप बनता है, और रोज सावित्री मंत्र जब नहाते समय पढ़ते हैं तो हार्ट में अटैक नहीं होता है, हार्ट का जो बीड है वो ठीक रहता है। ऐसे ही करधनी से किडनी की प्रॉब्लम नहीं होती है, बाजूबंद से ब्लड प्रेशर नहीं होता है। अब ये सब विज्ञान के सब चीजें हैं, जानकारी है नहीं, सोटा घुमा रहे हैं। अरे आप सब जगह जाइए, मैं तो भाजपा को और संघ को बधाई देता हूं, कम से कम उनके कारण ये जाने तो लगे, लेकिन भगवान को मूर्ख मत बनाइए।
लेकिन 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 प्रभात जी, आरोप यह है कांग्रेस का कि आप हमेशा कहते हैं राम मंदिर बनाएँगे, तारीख नहीं बताएँगे। पहले आप कहते थे यूपी में सत्ता नहीं है, केंद्र में सत्ता नहीं है, अब सब जगह सत्ता है। अब चुनाव आ गए हैं तो अध्यादेश की बात हो रही है, प्राइवेट मेंबर बिल की बात हो रही है, या फिर आपके तमाम नेता कहने लगे कि जल्द ही समय आने वाला है। पहले आपने कहा अच्छे दिन आने वाले हैं, आप कह रहे हैं अब राम मंदिर बनने वाला है,
अब आपने देखा होगा दिलीप जी, पिछड़ा आयोग का हम मामला लेकर आए थे, किसने लटकाया राज्यसभा में? हमारी संख्या नहीं है, सबको मालूम है, लेकिन भगवान राम के प्रति पूरा देश प्रतिबद्ध है। हम आज नहीं कल अगर मंदिर बनेगा तो हम लोगों के माध्यम से ही बनेगा, ये तय है। और मंदिर बनेगा ही, मंदिर तो है ही वहां पे, भव्य मंदिर बनना है। अदालत में मामला है, हम लोग अदालत से बंधे हुए लोग हैं, न्यायपालिका कार्यपालिका की इंक्रोचमेंट हम लोग करते नहीं है।
तो फिर बयान क्यों देते हैं आपकी पार्टी के नेता? कई उप मंत्री, उप मुख्यमंत्री सब लोग बयान दे रहे हैं कि बनाएँगे बनाएँगे,
नहीं देखिए झूठ कहां बनाएँगे? हमने ये तो नहीं कहा था कि फैजाबाद का नाम अयोध्या करेंगे। अब विश्व में ये नाम तो चला गया कि अयोध्या कौन, भगवान राम की जन्मभूमि। धीरे धीरे सब होगा, लेकिन ये लोग जो जोर से बोल रहे हैं उनसे जरा पूछिए कि एक दिया तो जलाते, तीन लाख दिए जले, उसमें एक कांग्रेस का व्यक्ति कहता कि मैं कांग्रेसी हूं, भगवान राम के दरवाजे पे दिया लगाने आया।
लेकिन कांग्रेस को आपको ये श्रेय देने में क्यों आपत्ति है कि ताला उन्हीं के जमाने में खुला था?
अरे ताला लगा किसके जमाने में ये बताइए ना। ताला खुला तो कौन, उसके बाद दंगा किसने करवाया, किसने विरोध किया, राम सेतु का विरोध किसने किया? मैंने किया।
राहुल गांधी खुले चौड़े में क्यों नहीं कहते कि मंदिर वहीं बनाइए मोदी जी, मैं आपके साथ पत्थर रखने जाऊंगा? है दम उनमें? बातें करने से नहीं होता है। देश की जनता बहत्तर साल में बहुत जागरूक हो गई है।
लेकिन प्रभात जी, यही सवाल आरएसएस ने तो अब आपसे भी पूछ लिया है कि आप आप राजनीति कर रहे हैं, राजनीति बंद करिए।
कहा है ना?
आरएसएस ने सबको कहा है, आपके सरसंघचालक जो आरएसएस के मुखिया हैं मोहन भागवत, वो कहते हैं कि इस मामले में राजनीति बंद होनी चाहिए। वीएचपी कहती है राजनीति नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो संघर्ष करते रहे और आप सत्ता में बैठ गए।
ना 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 ना, देखिए, हम कभी राजनीति नहीं, हमने ये प्रस्ताव हिमाचल प्रदेश के पालम में जब भाजपा की राष्ट्रीय कार्य समिति हुई थी, अटल जी की अध्यक्षता में हमने प्रस्ताव पारित किया था, आपको याद होगा। उसके बाद आडवाणी जी जब अध्यक्ष बने तो सोमनाथ से अयोध्या की यात्रा किसने की थी? हम कैसे भूल जाएंगे? लेकिन अगर हमारे सरसंघ चालक जी ने मार्गदर्शन दिया है तो निश्चित तौर पर जनता की बात वो करते हैं, समाज की बात करते हैं, और उस समाज की बात पर हमारी सरकार भी, हमारा संगठन भी विचार करने की ओर बढ़ता है।
कमलनाथ जी के इन आरोपों पर क्या कहेंगे कि आपकी सरकार के पंद्रह साल पूरे होते एक तमगा जो लगा है, दो तमगे लगे हैं और कई तमगे लगे हैं कि सबसे ज्यादा अत्याचार महिलाओं के खिलाफ मध्य प्रदेश में, सबसे ज्यादा रेत का अवैध उत्खनन आपके प्रदेश में, और अगर बेरोजगारी की आंकड़ों की बात करें तो उसका कोई हिसाब नहीं है। गरीबी रेखा के नीचे जो सर्वे है आपका वो कहता है कि इतने सारे लोग गरीब हैं कि संख्या बढ़ती जा रही है। फिर कहाँ रोजगार मिल रहा है, कहाँ पर ये अपराध कम हो रहा है, कहाँ पर नया मध्य प्रदेश बन रहा है? और आप भी सपने क्यों दिखा रहे हैं? आपने भी तो सपने दिखाए।
नहीं, हमने नहीं दिखाए। मुद्रा बैंक के तहत चौंतीस लाख लोगों को रोजगार मध्य प्रदेश में मिला है। चौंतीस लाख लोगों को रोजगार ही नहीं मिला है, अपने पैर पे खड़े हुए हैं। और ऐसे ही क्या होता है, कमलनाथ जी हो या ज्योतिरादित्य जी हो, ये क्या करते हैं? सरकार की नौकरी। आपने क्या किया पचास साल में? नौकरी दी क्या लोगों को? लोगों को अपने पैर पे खड़े करने के लिए शिवराज जी ने और नरेंद्र मोदी जी ने शुरुआत की है। रोजगार देने वाला हम बना रहे हैं, सिर्फ रोजगार लेने के लिए नहीं, चार लोगों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं।
लेकिन प्रभात जी, आपका वायदा था रोजगार देना, स्वरोजगार नहीं कहा था आपने।
नहीं नहीं, हम फिर कह रहे हैं ना ना ना, देखिए ये ये बात अगर कही जाती है, क्या चाय बेचना अपराध है?
बाद में आपने कहा पकौड़े तलिए, बाद में आपके लोगों ने कहा कि पान की दुकान खोलिए।
क्या पकौड़े बनाना अपराध है?
किसी ने नहीं कहा अपराध है।
नहीं नहीं, इसलिए अगर किसी ने कहा भी तो क्या है, चाय बेचने वाला इस देश का प्रधानमंत्री बना और पोस्टर चिपकाने वाला राष्ट्रीय अध्यक्ष बना है।
अच्छा चलिए, मैं एक सवाल जनता की तरफ से पूछ लेता हूं। क्या कोई नेता, क्या कोई ब्यूरोक्रेट, क्या कोई पढ़ा लिखा पत्रकार, क्या कोई पढ़ा लिखा इंजीनियर अपने बच्चों को कहेगा कि जाके पान की दुकान खोलिए, गौशाला खोल लीजिए, पकौड़े तलिए या ठेला लगाइए? कहेगा?
दिलीप जी, समाज है, भिन्नता समाज में सदैव रही है।
और इसको कम करने की दिशा में मध्य प्रदेश ने 300 योजनाएँ शुरू की हैं। बच्चा जन्म लेता है मां के पेट में, तब से लेकर उसकी मृत्यु तक सारी योजनाएँ हम साकार कर रहे हैं। सोलह हजार रुपए देने, मां के गर्भ में बच्चा आता है उसके तत्काल बाद तक, उसके बाद उसके पढ़ने से लेकर उसकी मृत्यु तक। कौन ऐसी सरकार है भारत में जो मुझे बताइए कि 60 साल से कम उम्र में मेरे घर में कोई मौत है और मैं संबंध में मेरा रजिस्ट्रेशन है तो दो लाख रुपए मिलेंगे। यदि चार कहीं में एक्सीडेंट हो गया तो चार लाख रुपए देंगे। सरकार ने समाज के द्वार पर उसकी सांकल को ठोका है कि नहीं, तुम्हारे साथ सरकार खड़ी हुई है और खड़ी है, और सरकार ने सामाजिक सरोकार बनाया है। सिर्फ कानून बनाना और नियम बनाना नहीं है, सरकार आपके चेहरे पर मुस्कान देने का काम करती है। बेटी मेरी है, शादी सरकार करा रही है, पिताजी मेरे हैं, जन तीर्थ दर्शन हमारी सरकार करा रही है, वृद्धा पेंशन योजना हमारी सरकार दे रही है। एक नहीं अनेक योजनाएँ बता सकता हूँ मैं आपको। और इसलिए किसान हो, मजदूर हो, नौजवान हो, एक साथ खड़े होकर भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं सब लोग।
लेकिन कांग्रेस कहती है कि गोलियाँ किसानों पर आपकी सरकार में चलती है।
कांग्रेस ने चलवाई और उनके ही एक राष्ट्रीय सचिव के खिलाफ कार्रवाई हुई है। ये कांग्रेस प्रेरित थे और आज उन किसानों को आप देखिए ना, मल्हारगढ़ में हम जनाशीर्वाद लेकर गए, पिपलिया मंडी जहाँ गोली चली थी, चालीस हजार नौजवान किसान, बुजुर्ग, माता बहनें दो बजकर चालीस मिनट पर शिवराज सिंह का स्वागत करने के लिए खड़े थे। ये वही स्थान था जहाँ गोली चली थी। भरमाया किसानों को, भ्रम भ्रम फैलाते हैं किसान के बीच में। अच्छा क्यों? जब गोली चली उसके बाद गए और उसके बाद श्रद्धांजलि देने गए, यही काम बचा है सिर्फ। चुनाव के पहले कहाँ थे ये नेता, मैं पूछना चाहता हूँ। पंद्रह साल में कोई दिन बता दीजिए फुटेज जब सीएम के पास गए हो और पीएम के पास गए हो कि नहीं साहब इन समस्याओं का निदान करिए, नहीं तो हम ये आंदोलन करेंगे। आज तक गए क्या? न ये विरोध की भूमिका में रह पाते हैं, न सत्ता के मद में इतने चूर हैं कि उनको आज भी लगता है कि हम सत्ता में हैं। और इसलिए मेरा कांग्रेस से निवेदन है, आप अपना घर संभालिए, कांच के घर में रहकर दूसरों के घर पे पत्थर मत फेंकिए।
लेकिन प्रभात जी, अगर आप दूसरों पर आरोप लगाते हैं कि जाति की राजनीति करते हैं, धर्म की राजनीति करते हैं, तो जब आपकी पार्टी सत्ता में है और एट्रोसिटी एक्ट वाला जब सवाल आया तो आपकी पार्टी ने क्या किया?
हमारी पार्टी ने बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड कहा है, मेरे मध्य प्रदेश की या देश की जितनी भी योजनाएँ हैं, आप मुझे बता दीजिए उसमें कहीं आपको आरक्षण दिखता हो? सबका साथ सबका विकास युक्त योजनाएँ भारतीय जनता पार्टी चलाती है। आज तक किसी को नहीं पूछा कि आप किस जात के हो, मेधावी छात्र योजना सबको दे रहे हैं, हम सबको दे रहे हैं, सबको दे रहे हैं, सारी योजनाएँ, सारी योजनाएँ हम सबको दे रहे हैं, सारी योजनाएँ मेधावी छात्र में सारी योजनाएँ।
ये बताइए प्रभात जी, प्रभात जी ये बताइए कि अगर एक फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया कि अगर किसी पर मुकदमा हम नहीं चाहते, मीडिया के नाते, राजनेता के नाते और एक आम नागरिक के साथ सबकी जिम्मेदारी है कि समाज के किसी भी कमजोर तबके पर अत्याचार नहीं होना चाहिए। एक फैसला सुप्रीम कोर्ट का था कि अगर किसी के खिलाफ इस तरह के मामले दर्ज होते हैं तो गिरफ्तार करने से पहले प्रॉपर जांच होनी चाहिए, तुरंत गिरफ्तारी ना हो। लेकिन विपक्ष के दबाव में आप इतने आ गए कि कहीं वोट बैंक ना खिसक जाए, तो आपको अदालत के इस फैसले पर, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर भरोसा नहीं था और आप, आपने ये बदल दिया जाके संसद में, ऐसा क्यों?
दिलीप जी, अधिनियम सबने पढ़ा नहीं है, मैं फिर कह रहा हूं आपसे, अंग्रेजी में एक शब्द है if necessary then we arrest. अगर जरूरी, जरूरी कब? जब जांच होगी। इसलिए कानून को बिना पढ़े हिंसा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मेरे को, मेरे मित्र हैं, सब बात कहने का अधिकार है, लेकिन कानून तो पढ़ो पहले। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, भारत में कोई कानून ऐसा नहीं है जिसमें व्यक्ति को कहने का अधिकार नहीं है। ये झूठा फैलाया गया है और इसलिए हम सिर झुका के कहते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन हिंसा करने का अधिकार किसी को नहीं है।
अच्छा, चलते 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 मैं आपसे ये सवाल पूछ लूं कि 2019 में 2019 में मुकाबला नरेंद्र मोदी बनाम राहुल गांधी होगा, या आपको लगता है कि 2019 में नरेंद्र मोदी के सामने कई सारे चेहरे होंगे जो एक साथ मिलकर लड़ेंगे?
देखिए, भानुमति का कुनमा, कोई यहां गिरा कोई वहां गिरा, अपने अपने राज्य में जैसे ही ममता जी पहुंची तो उन्होंने कहा मैं कम्युनिस्ट पार्टी के साथ नहीं, मैं कांग्रेस के साथ नहीं। जैसे ही वो पहुंचे तमिलनाडु वाले, उनने कहा नहीं ये एक होंगे क्या, और इनके एक होने से क्या हम क्या लड़ नहीं सकते, इनसे लड़ते नहीं रहे। सवाल क्या है कि भारतीय राजनीति में विकल्प बनने की जो क्षमता होती है वो क्षमता दिखाई है और विकल्प का संकल्प नहीं है, इसलिए कांग्रेस टूटी हुई है। मैं आज अब सबके सामने कहता हूं और मैं कोई घमंड से चूर नहीं हूं, जो चलेगा वही जनता के साथ चल सकता है। घर बैठकर राजनीति नहीं होती, एसी में बैठकर जो लोग राजनीति करते हैं उनको राजनीति करने का अब वक्त खत्म हो चुका है। जनता के बीच विरोध करने जाइए ना, ये गलत है। एक दिन भी बता दें कभी किसी ने विरोध किया हो। सवाल क्या है कि विरोध करना आता नहीं और सत्ता के मद से आप हर नहीं रहे, इसलिए 2019 में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ही हम सरकार बनाएंगे।
लेकिन प्रभात जी, लेकिन प्रभात जी, जब विपक्ष के नेता विरोध करते हैं तो आप सीबीआई पीछे लगा देते हैं, चाहे मायावती हो चाहे अखिलेश यादव हो, सब परेशान हो जाते
किसने कहा? इसका भी उत्तर सुन लीजिए।
कांग्रेस, कांग्रेस, एक मिनट, कांग्रेस ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन किसने शुरू किया था? किसने किया था कांग्रेस? ये धंधे कांग्रेस ने किया है। ऑटोनोमस बॉडी पर हमने कोई बात नहीं की आज तक, सबका अधिकार है। अब गलत करोगे तो भुगतोगे। 12 लाख करोड़ का आरोप घोटाला करने वाले कैसे बच जाओगे आप? हमने लालू को कहा था कि चारा खाओ आप, आज जेल में तो हम, हमने जेल में भेजा है क्या? क्या ये अदालत का अपमान नहीं है? क्या ये सीबीआई का अपमान नहीं है? क्या ये सीबीसीए का अपमान नहीं है? आप करें तो अच्छा, हमने तो किया नहीं आज तक। एक प्रूफ बता दे, एक दिखा दे प्रमाण। और इसलिए झूठ के पैर नहीं होते। 19 राज्यों में, 14 राज्यों में हमने सरकार बनाई है, कोई कांग्रेस की दया पे नहीं, जनता की दया पे बनाई है। भारत का सबसे बड़ा राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी, भारत का सबसे बड़ा राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी। और इसलिए मैं आपको मालूम है, सेंट्रल हॉल में 3 कांग्रेसी नेता मुझसे कह रहे, काश हमारे पास भी अमित शाह होते। रो रहे हैं, अपने नेताओं पे रो रहे हैं।
लेकिन प्रभात जी, जब वो एकजुट हो जाते हैं, जब वो एकजुट हो जाते हैं, जब वो एकजुट हो जाते हैं तो आपको दो-दो लोकसभा हराते हैं, विधानसभा में उपचुनाव हराते हैं, तो उनके एकजुट होने से आपको चुनौती तो मिलेगी।
आप सुन लीजिए, हम अटेर हारे कांग्रेस की सीट थी, हम चित्रकूट हारे वो कांग्रेस की सीट थी, हम दो मुंगावली हारे वो कांग्रेस की सीट थी, कोलारस हारे, एक भी सीट हमसे नहीं छीन पाए हैं। ये, ये अपनी सीट बचाए हैं। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि हम जीत नहीं पाए।